जय हिंद। आप सभी देशवासियों को गणतंत्र दिवस अर्थात Republic day, डे की ढेर सारी शुभकामनाएं। हम ये समझते हैं कि इंडिपेंडेंट डे, संविधान दिवस और Republic day सब में क्या अंतर होता है, इसको थोड़ा बारीकी से समझते हैं। और संविधान को दो महीने लेट क्यों किया गया, बना के उसे लागू क्यों नहीं किया गया था, दो महीने बाद क्यों लागू किया गया। देखिए, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हम आजाद हो गए, हम अंग्रेजों से आजाद हो गए। हालांकि उस समय भी हमारे ऊपर फ्रांस का कब्जा था और पुर्तगालियों का कब्जा था। तो वो लोग पुर्तगाली फाइनली उन्नीस सौ इकसठ में गए हैं सब गोवा को आजाद करके, सबसे बाद में गोवा आजाद हुआ है। तो हम लोग तो आजाद हो गए थे, लेकिन बात यहाँ ये आती है कि आजाद हम अंग्रेजों से हो गए थे, लेकिन हमारे ऊपर किसी का शासन ही नहीं था। तो हमारे ऊपर कौन शासन करेगा ये कोई डिसाइड नहीं था। इसलिए पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हम आजाद हो गए थे, इसलिए उस दिन हम आजादी दिवस इंडिपेंडेंट डे मनाते हैं। लेकिन हम लोग के ऊपर अंग्रेज कहे थे कि हम आपको फाइनली छोड़ के तभी जाएंगे जब आप संविधान बना लेंगे तब। तो हम लोग संविधान उन्नीस सौ छियालीस से उन्नीस सौ उनचास के बीच में बनाए, जो फाइनली बन के तैयार हुआ छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसलिए छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हम कहते हैं संविधान दिवस। तो आजाद हो गए, संविधान हो गया यहाँ पे। लेकिन जब तक ये संविधान लागू नहीं हो जाता, हम कैसे कहेंगे हमारे ऊपर किसका शासन चल रहा है? रियलिटी में देखिएगा हमारे ऊपर किसका शासन है, संविधान का। सुप्रीम कोर्ट, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, नीचे से ऊपर तक सब संविधान के अधीन काम करते हैं। तो संविधान बन गया था लेकिन लागू ही नहीं हुआ था। इसे दो महीना बाद लागू किया गया। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास से दो महीना जोड़ेंगे तो वो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास हो जाएगा। जिस दिन संविधान लागू हुआ उस दिन हम लोग मनाते हैं Republic day. और Republic day का मतलब होता है भारत एक रिपब्लिक है, अर्थात यहाँ के राष्ट्रपति जो हैं वो खानदानी नहीं होंगे, वंशानुगत नहीं होंगे, बल्कि चुन के आएंगे। राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री हम लोग के यहाँ चुन के आते हैं और इन्हीं लोग का हमारे ऊपर शासन रहेगा। इस वजह से जिस दिन हम आजाद हुए उस दिन को हम पंद्रह अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस इंडिपेंडेंट मनाते हैं। संविधान जिस दिन बनकर तैयार हुआ था कि उसको मनाते हैं छब्बीस नवंबर को संविधान दिवस। लेकिन जिस समय हमारे ऊपर उस संविधान को लागू कर दिया गया, हम लोगों को संविधान के अधीन किया गया, उस दिन को हम मनाते हैं छब्बीस जनवरी के रूप में Republic day के दिन। यह हम टोटल मैटर ये समझिए कि इसे दो महीना लेट क्यों किया गया था, ये समझना है। तो अब हम इतिहास में चलते हैं क्यों इतना लेट हुआ था। एक्चुअली जब द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था तो उस समय इंग्लैंड को बहुत ज्यादा क्षति हुई थी, जर्मनी ने धो दिया था, लंदन पर पंद्रह दिन पंद्रह रात बिना रुके बम गिराया था। तो इंग्लैंड की जनता जो थी युद्ध से पूरी तरह त्रस्त थी। वहां कंजर्वेटिव पार्टी की सरकार थी, विंस्टन चर्चिल प्रधानमंत्री थे। उसी समय विपक्ष में जो थे लेबर पार्टी की थी, जिसके नेता थे क्लीमेंट एटली। तो क्लीमेंट एटली ने कहा था कि अगर हम हमारी सरकार आएगी तो हम भारत को स्वतंत्र कर देंगे। तो भारतीयों ने भी उनका समर्थन किया था और क्लीमेंट एटली की जब सरकार बनी तो वो भारतीयों को स्वतंत्र करने के पक्ष में आ गए। उन्होंने अपने तीन कैबिनेट मंत्री, आप देखते होंगे भारत में भी कैबिनेट मंत्री होते हैं, जैसे रक्षा क्षेत्र के कैबिनेट मंत्री राजनाथ सिंह है, विदेश मंत्रालय के कैबिनेट मंत्री एस जयशंकर साहब हैं, तो अलग अलग कैबिनेट मंत्री होते हैं। तो उन्होंने अपने तीन कैबिनेट मंत्रियों को भारत भेजा, जिसको 1946 में वो भारत आए थे, जिस वजह से इसे कहा गया कैबिनेट मिशन। अब ये कैबिनेट मिशन जो था, इसने, इसमें तीन सदस्य थे। एक का नाम था क्रिप्स, अलेक्जेंडर और लॉरेंस। ये ट्रिक याद रखिएगा, एग्जाम में पूछता है। क्रिप्स, अलेक्जेंडर और लॉरेंस, ये तीन सदस्य थे। इसका लीडर कौन था? तो इसका भी ट्रिक है, एल से होता है लीडर, एल से हो जाएगा पैंथिक लॉरेंस। तो लॉरेंस ही इसका लीडर था। एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से इसे याद रखिएगा, डेट और किसमें कितने सदस्य थे। ये तीन लोग हैं, इन्होंने भारत को तीन बड़े काम करने को दिए। पहला, इन्होंने कहा कि आप अंतरिम सरकार बना लीजिए और अगले पांच सालों तक आप सीखिए कि सरकार कैसे चलाया जाता है। इसलिए आप देखिएगा हमारे यहाँ चुनाव आजाद हो गए थे हम लोग उन्नीस सौ सैंतालीस में है, लेकिन हमारे यहाँ प्रधानमंत्री का चुनाव हुआ उन्नीस सौ इक्यावन में, बने प्रधानमंत्री बावन में। यानी ये पांच साल जो सरकार चली थी वो अंतरिम सरकार चली थी, हम लोग की ओरिजिनल सरकार नहीं थी। ये अलग टॉपिक है, इसको हम आपको एप्लीकेशन के क्लास में पूरा समझा दिए। मेन आते हैं संविधान पे। इसी कैबिनेट मिशन में इन लोगों ने कहा कि आप लोग अपना एक संविधान बना लीजिए, जब तक संविधान पूरी तरह से लागू नहीं हो जाता हम आप लोग की देखरेख करेंगे, जैसे लागू हो जाएगा हम चले जाएंगे। तो संविधान बनने की प्रक्रिया चालू हुई कैबिनेट मिशन के आधार पर। यहाँ पर 1946 से बने। अब ये संविधान कौन बनाएगा? तो इसके लिए इनडायरेक्ट इलेक्शन कराया गया, अप्रत्यक्ष निर्वाचन कराया गया, और जो लोग चुन के आए थे उसे संसद के सेंट्रल हॉल में रखा गया। आज भी संविधान में को, आज भी भारतीय संसद में कोई परंपरा होती है, कोई शपथ ग्रहण लेता है या कोई विदेशी मेहमान आता है तो सेंट्रल हॉल में ही उसे बैठाया जाता है। तो सेंट्रल हॉल में बैठ के संविधान को लिखा गया था। संविधान सभा में जो इलेक्शन हुए थे, ये एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन पूछता है, ये चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से किया गया था। इसमें जब संविधान सभा में चुनाव चल रहा था तो 1946 में संविधान सभा का जो गठन किया गया उस समय 389 सदस्य थे, क्योंकि उस समय अखंड भारत था, ना बांग्लादेश टूटा हुआ था, यानी पूर्वी पाकिस्तान भी नहीं था और पश्चिमी पाकिस्तान भी नहीं था। टोटल 389 लोग मिलकर संविधान को बना रहे थे। लेकिन अगले ही वर्ष संविधान भारत का विभाजन हो गया, तो जो लोग पंजाब पाकिस्तान से चुन के आए थे वो यहां से चले गए वहां पर, जिसमें सबसे प्रमुख आप लियाकत अली का नाम सुनेंगे। लियाकत अली भारत से मतलब वित्त मंत्री थे, बाद में जाकर उधर पाकिस्तान चले गए। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश का विभाजन हुआ तो उन्नीस सौ सैंतालीस में देश का विभाजन के बाद केवल 299 सदस्य ही बच गए, ये याद रखिएगा। और यही लोग मिलकर पूरे संविधान को आगे बताते गए। सैंतालीस में लिखा गया कुछ, अड़तालीस में, उनचास में। फाइनली जब संविधान पर हस्ताक्षर करने की बात आई तो 1950 तक, 24 जनवरी 1950 को जब फाइनल हस्ताक्षर हो रहा था तो कई लोगों की देहांत हो चुका था। फाइनली बचे थे लोग 1950 में दो सौ चौरासी लोग। तो फाइनली संविधान पर जो 13 किलो का हमारा संविधान है, ओरिजिनल संविधान 13 किलो का है, उस पर जो हस्ताक्षर है वो दो लोगों का ही है। हालांकि बचे थे इतने लोग, ये लोग तो देहांत से गए थे, जिसमें पंद्रह महिलाएं हैं। तो सोचिए, महिलाओं के हम लोग महत्व को कभी नहीं भूल सकते हैं। संविधान बना कैसे, तो इसके लिए अलग अलग कमेटी बनाई गई और उनकी जिम्मेदारी सौंपी गई कि आपकी ये कमेटी है, आपकी ये जिम्मेदारी रहेगी। राज्यों को कैसे चलाना है, ये राज्य कमेटी है, आप बताइएगा। तो अलग अलग करके ऐसे कुल तेरह समितियों को बनाया गया था। तेरह कमेटी बनी थी जो सहमति से अपना डिसीजन लेती थी, सर्वसहमति से नहीं होता था। सहमति जिसमें ज्यादातर लोगों की सहमति है वही डिसीजन को मान लिया जाता था। इस समितियों में सबसे प्रमुख जो समिति थी उसका नाम था प्रारूप समिति, इंग्लिश में कहते हैं ड्राफ्टिंग कमेटी। इस ड्राफ्टिंग कमेटी के जो अध्यक्ष थे वो भीमराव अंबेडकर साहब थे। बहुत ही विद्वान, मतलब हम क्या कहें इनकी विद्वता के बारे में, उतना शब्द ही नहीं है हमारे पास। इन्होंने पूरे कमेटियों में आपस में कोऑर्डिनेशन बनाया, कहां क्या गलत है क्या सही है उसको सुधार कराया। तो भीमराव अंबेडकर तेरह समितियों में जो सबसे प्रमुख समिति थी प्रारूप यानी ड्राफ्टिंग समिति, उसके चेयरमैन थे, जिस वजह से इन्हें फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। इसके अस्थायी सदस्य भले दो दिन के लिए सच्चिदानंद सिन्हा थे, लेकिन अस्थायी रूप से राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अध्यक्ष थे। इन्हीं के देखरेख में संविधान सभा अध्यक्षता करते थे। आप बैठिए, आप अपना डिसीजन सुनाइए, इस तरह से। और संविधान सभा के जो सलाहकार थे वो बी एन राव थे। बी एन राव बहुत ही विद्वान थे। इन्होंने विदेशी संविधानों का अध्ययन करके जहां से भारत में अच्छा लगा उन्हें समावेशित किया। इनकी विद्वता से को आप ऐसे ही अंदाजा लगा सकते हैं कि इन्होंने म्यांमार के संविधान बनने में भी मदद किया था बी एन राव ने। इस तरह से संविधान बना। संविधान को बनने में लगभग तीन साल लग गए थे। 1946 से चालू हुआ और उन्नीस सौ उनचास में फाइनली बन के तैयार हुआ था। इसे याद रखने का ट्रिक क्या है, तीन साल में तैयार हुआ था। एक साल में कितने दिन हो, कितने महीने होते हैं, बारह महीने। तो एक साल में बारह महीने, आप तीन साल में ना बारह घटा दीजिएगा। जब आप तीन साल में बारह घटाते हैं तो बचता है दो साल ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन। तो ये ट्रिक के तौर पे आप याद रखेंगे, दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन में टोटल संविधान बनकर रेडी हो गया था। जब संविधान बना था तो उस समय संविधान के कुल चैप्टर यानी भाग की संख्या 22 थी। एबीसीडी जोड़ जाड़ के कभी मूल कर्तव्य डाल दिए, कभी कुछ डाल के, वर्तमान में 25 हो गए हैं। जो अनुच्छेद यानी आर्टिकल थे वो तीन सौ पंचानवे ही ओरिजिनली है, एबीसीडी उसका जोड़ के 448 हो गया। ये आगे बढ़ते ही जाएगा यहाँ पर, लेकिन संख्या नहीं बढ़ेगी, एबीसीडी ही करके जोड़ा जाता है। जब अनुसूची यानी शेड्यूल थे वो आठ थे, वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या टोटल जो हो गई है वो बारह हो गई है। तो इस तरह से संविधान को बनाया गया। इतने मेहनत और इतने प्रयास के बाद से फाइनली भारत का संविधान बना, जो दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान हो गया। अब इसको बन के तैयार हो गया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इस दिन हम लोग मना लेते हैं संविधान दिवस। लेकिन इसे लागू किया गया दो महीने बाद 26 जनवरी 1950 को। इसकी टोटल कहानी समझते हैं, इतना लेट क्यों हुआ, तो इसकी कहानी छुपी है उन्नीस सौ उनतीस में। कांग्रेस का हमेशा अधिवेशन होता था, फाइनल जो ईयरली मीटिंग होती थी उसे अधिवेशन कहा जाता था। तो कांग्रेस का इसी तरह से लाहौर अधिवेशन हो रहा था दिसंबर उन्नीस को साल का अंत चल रहा था, दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को उसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू कर रहे थे। इन्होंने कहा कि अब हमको अंग्रेजों से झुकने की जरूरत नहीं है, अब हम एक इंच भी जमीन से समझौता नहीं करेंगे, हमें टोटल इंडिपेंडेंस चाहिए, पूर्ण स्वराज की मांग कर दिया था रावी नदी के तट पर जवाहरलाल नेहरू ने। और उन्होंने कहा कि हर भारतीय अब इनको जगना पड़ेगा, अब हमें अंग्रेज आजाद करेंगे। और उन्होंने कहा कि ये तो दिसंबर महीना चल रहा है, दो दिन मतलब ये साल खत्म हो गया <clears throat> उन्नीस सौ उनतीस। उन्होंने कहा कि जो 1930 आ रहा है तो आगामी 1930 में जो आखिरी संडे रहेगा उस दिन हम लोग अपना तिरंगा झंडा लहरा देंगे, अंग्रेज आजादी दे चाहे ना दे। तो देखिए हम 1930 का ये कैलेंडर खोले हैं, आखिरी संडे 26 जनवरी को पड़ रहा है। तो उन्होंने घोषणा कर दिया था कि ये दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस, दिसंबर तो खत्म हो गया, उन्नीस सौ उनतीस खत्म हो गया, यानी 1930 का जो जनवरी महीना आ रहा है उसका आखिरी संडे को हम लोग तिरंगा झंडा लहरा देंगे और अंग्रेजों से कहेंगे भाड़ में जाओ साले कुत्ते तुम लोग, हम लोग आज से स्वाधीन हो गए, हम लोग आज से स्वाधीन हो गए, अपने अधीन है, अंग्रेजों के अधीन नहीं है। हालांकि आजादी नहीं मिला था, लेकिन इसे हम लोग हम लोग मिनी आजादी कहते हैं, मिनी इंडिपेंडेंट बोला जाता है। 26 जनवरी को हम लोग 1930 में झंडा ठोक दिए और उस दिन से हम लोग मनाने लगे स्वाधीनता दिवस। और जवाहरलाल नेहरू ने कहा था हर वर्ष इसे मनाया जाएगा और अंग्रेजों को मिर्चा लगाया जाएगा, जितने जलेंगे उतने जलाया जाएगा। तो हर साल भारतीय 26 जनवरी को क्या मनाते थे? स्वाधीनता दिवस। वो 1930 से पहला स्वाधीनता दिवस मनाए, 31 में भी मनाए, 32 में भी मनाए, ऐसे लगातार बनाते गए स्वाधीनता दिवस। इवन जब देश आजाद भी हो गया था ना उन्नीस सौ सैंतालीस में, उस वर्ष भी मनाया गया, उसके बाद 48 में भी मनाया गया स्वाधीनता दिवस, और 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को भी स्वाधीनता दिवस मनाया गया था। लेकिन इसी साल 19, ये तो जनवरी है, इसी साल नवंबर के महीने में संविधान बनकर तैयार हो गया। अब हो गई बड़ी दुविधा। देखिए स्वतंत्रता दिवस तो अपने जगह पे है कि हमें उस दिन अंग्रेजों से आजादी मिली थी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब संविधान इसी साल बन के तैयार हुआ उन्नीस सौ उनचास में ही, क्योंकि ये तो पहला महीना है और ये ग्यारहवां महीना है, तो हम लोग ने स्वाधीनता दिवस मनाया था कि हम अपने अधीन हैं। लेकिन संविधान बन गया, संविधान कहता है कि आप अपने अधीन नहीं है, आप संविधान के अधीन हैं। तब तो हो गया कि भैया संविधान अगर इस दिन लागू कर देंगे तब तो बवाल हो जाएगा, क्योंकि हम लोग को ये वाला त्योहार छोड़ना पड़ेगा। और जिस त्योहार को कोई पिछले 20 सालों से मना रहा हो, 1930 से, कोई कैसे छोड़ देगा? इससे लोगों का इतिहास जुड़ा था। तो दिमाग लगाया गया, कहा गया कि देखिए जब किसी के घर बेटी का ब्याह होता है ना तो बहुत दुख होता है, लेकिन उसी दिन बेटा का भी ब्याह रख देंगे ना तो पतो आने का खुशी हो जाता है, तो थोड़ा कभी खुशी कभी गम वाला हाल हो जाता है। तो संविधान वालों ने देखा कि इस दिन का तो महत्व ही खत्म हो जाएगा, इसलिए दिमाग दिया गया, एक काम करते हैं, दो महीना का तो बात है, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास है, एक महीना रुकेंगे तो 26 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास आएगा, और एक महीना और रुक जाएंगे तो 26 जनवरी 1950 हो जाएगा। एक काम करते हैं, संविधान को इस दिन बना लिए हैं, लागू नहीं करेंगे, लागू करेंगे दो महीना बाद 26 जनवरी 1950 को, और ले आके एक दूसरे पर थोप देंगे।
बस हो गया। यहाँ जो स्वाधीनता दिवस मना रहे थे उसके ऊपर चढ़ गया संविधान, और संविधान कह रहा है कि भारत एक लोकतंत्र रहेगा, यह ये रिपब्लिक रहेगा, यहाँ के राष्ट्रपति का इलेक्शन होगा, कोई वंशानुगत नहीं रहेगा यहाँ पर। तो ये हो गया स्वाधीनता दिवस। तो जानबूझकर इस स्वाधीनता दिवस को बचाने के लिए इसको इसके ऊपर थोप दिया गया, वरना इसका महत्व कम हो जाता है क्योंकि हम संविधान के अधीन हो जाते हैं। तो ये था टोटल संविधान को बनाने का। तो हम लोग 26 जनवरी आज ही के दिन संविधान को लागू कर लिए, हालांकि बना लिए थे दो महीना पहले। तो हम लोगों ने इसे दो महीना इसीलिए लेट किए कि हमारा 26 जनवरी यानी स्वाधीनता दिवस बरकरार रहे। इस दिन राजपथ पर परेड होता है, इस दिन ज्यादातर हथियारों को प्रदर्शित किया जाता है, हमारी क्या क्या Defense में है, क्या क्या नए नए आविष्कार हैं, एक तरह का शक्ति प्रदर्शन कर लीजिए, इस चीज को हम लोग कह सकते हैं शक्ति प्रदर्शन। दुश्मन डरे, देखो हम लोगों ने क्या किया है, मिसाइल, तोप, टैंक सब यहाँ पर दिखाए जाते हैं। और मुख्य अतिथि के तौर पर भी बुलाया जाता है। राष्ट्रपति तो झंडा फहराते ही है, प्रधानमंत्री भी रहते हैं, तीनों सेनाओं के अध्यक्ष भी रहते हैं, और मुख्य अतिथि को ही बुलाया जाता है। यह शुरू से ही परंपरा रही है, चाहे कलाम साहब हमारे राष्ट्रपति रहे हों, चाहे प्रणब मुखर्जी जी रहे हों, या रामनाथ कोविंद साहब रहे हों, हमेशा कोई ना कोई मुख्य अतिथि आता है। इससे क्या होता है कि उस देश से हमारा घनिष्ठता को भी दर्शाता है कि हम जो करीबी देश है उसी को ही मुख्य अतिथि बनाते हैं। इस बार जो मुख्य अतिथि बनाया गया है, बुलाया गया है, बहुत ही सोच समझ के, मतलब एशिया को पूरी तरह बैलेंस करने के लिए। एशिया का ये वाला एरिया कहलाता है सेंट्रल एशिया, ये रूस से टूटे हुए हैं सर। इसमें पांच देश आते हैं, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan. इन पांचों देशों को, ये जो पांचों देश हैं, इनको संयुक्त रूप से बुलाया गया है, पांचों को चीफ गेस्ट बनाया गया है इंडिया में। इतना महत्वपूर्ण है कि इसके रास्ते हम लोग पूरे यूरोप में जा सकते हैं, क्योंकि ईरान के चाबहार बंदरगाह से हम रेलवे लाइन यहां ले जा सकते हैं और यहां से पूरे यूरोप में एंट्री कर सकते हैं। तो ये सेंट्रल एशिया से हमारा रिलेशन बनाना बहुत जरूरी है। सेंट्रल एशिया इतने महत्वपूर्ण है, ये आप अंदाजा लगाइए। इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन की जो मीटिंग हो रही थी पाकिस्तान में, तो इन लोगों ने उसकी मीटिंग छोड़ के भारत की मीटिंग को अटेंड कर लिया। चाइना इससे इतना डरा हुआ है कि आज 26 जनवरी को ये लोग मुख्य अतिथि के रूप में हैं। चाइना कहा कि आप हमारे पास आइए ना 25 जनवरी को, तो ये कहा सर कि कौन चीज खिलवाड़ समझे हैं, हम चीफ गेस्ट बने हैं, कैसे एक दिन में वहां चल जाएंगे यहां चल जाएंगे, नहीं आ पाएंगे। तो चीन कहा कि ये तो गड़बड़ बात है, ये तो भारत के फेवर में चल जाएगा, सब गड़बड़ हो गया। कहा कि ठीक है हम लोग जूम पे मीटिंग कर लेंगे, वर्चुअल मीटिंग। इतना डरा हुआ है। तो बहुत बेहतरीन मतलब फॉरेन पॉलिसी भारत की जा रही है, ये अच्छी बात है हमारा। तो आप ये समझ गए कि हम लोग को आजादी कब मिली थी? आजादी मिली हम लोग को 15 अगस्त उन्नीस को। देखिए इस दिन देश बना नहीं, इस दिन देश आजाद हुआ। हालांकि कई लोग का चौदह में वास्को डी गामा भारत की खोज नहीं किया था, भारत पहुंचने वाले रास्ते की खोज किया था। भारत का कोई व्यक्ति नहीं बता सकता है कि भारत का प्रारंभ कब से हुआ, कोई नहीं बता सकता है, इसका कोई आरंभ नहीं है। हाँ, पाकिस्तान का जन्म जरूर हुआ था 14 अगस्त उन्नीस को। इससे पहले पाकिस्तान का कोई इतिहास नहीं है। पाकिस्तान के इतिहास की किताबों में यूरोप का इतिहास पढ़ाया जाता है, क्योंकि इनका अपना तो कोई इतिहास नहीं है। तो पाकिस्तान का इस दिन जन्म हुआ था और हम लोग को इस दिन आजादी मिली थी। तो जन्म और आजादी में अंतर होता है। हमारा जन्म नहीं हुआ। गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कहा था कि जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु निश्चित है। देखिए, हम और आप गलत हो सकते हैं, गीता की बात तो गलत नहीं होगी। चोट्टे का जन्म हुआ है, इसकी मृत्यु निश्चित है, वापस आएगा ये भारत में यहाँ पर और हम अखंड भारत हो जाएंगे। ये हम लोग की भी कामना है। लेकिन एक और बात संदेश की, देखिए 26 जनवरी के दिन किसी भी तरह का प्रोटेस्ट स्वीकार्य नहीं है। आरा के लड़के, जहानाबाद के लड़के, आप जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं 26 जनवरी को, इसको आप लोग को नहीं करना है। जयपुर के भी लोगों से हमारी बात हुई, उन लोग को भी हम समझा रहे हैं भाई 26 जनवरी आज राष्ट्र को समर्पित होना चाहिए, आज कहीं भी प्रोटेस्ट नहीं होना चाहिए। और ये प्रोटेस्ट पूरी तरह से लीडरलेस है। आप पटना के डीएम साहब का भी स्टेटमेंट सुनिए, ये स्टूडेंट से मिलने गए थे वहां।
प्रॉब्लम यही है कि लीडरलेस हैं, दो चार दस लोग वार्ता के लिए तैयार हो रहे हैं तो बाकी नहीं हो रहे हैं। तो अभी रेलवे से भी हम लोग बुला रहे हैं पदाधिकारियों को, इनकी समस्याओं को सुन लें और जो समाधान हो सकता है उसका समाधान करें। पूरी तरह से रेलवे का मामला है।
देखिए 26 जनवरी राष्ट्र का होना चाहिए, राष्ट्र को समर्पित हो। हम सब भारत की उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। स्टूडेंट्स और लोगों से ही मिलकर देश बनता है। देश को आगे ले जाना सबका काम है। कहीं पे भी हिंसा बर्दाश्त नहीं है। सरकारी संपत्ति को जलाना, तोड़फोड़ करना, ये कहीं से भी एक्सेप्ट नहीं है। पुलिस द्वारा भी घर में घुस कर मारना, स्टूडेंट को लॉज में से घींच के मारना, ये भी गलत है। दोनों ओर से संयम बरते। रेलवे ने भी इस पर अपनी कमेटी बैठा दी है, पांच लोगों की, जो इस पे सुनवाई करेगा। अब इस कमेटी में क्या रिपोर्ट आएगी इसके आ, ये अभी कोई पहले प्रिडिक्ट नहीं कर सकता है। फिलहाल एग्जाम को कुछ समय के लिए पोस्टपोन किया गया है और कमेटी की रिपोर्ट की वेट किया जा रहा है। आप लोग भी वॉच एंड वेट कीजिए और अभी शांतिपूर्ण व्यवस्था को बनाए रखिए। 26 जनवरी को कहीं भी आप प्रोटेस्ट मत कीजिए बाबू। आप कहाँ बेवकूफी करिए, देश को समर्पित कीजिए ना। आपके पास दिन थोड़ी हो गया, आपके पास पूरे का पूरा साल बचा है। आप शांतिपूर्ण ढंग से प्रोटेस्ट कीजिए, कहीं से भी आप लॉ एंड ऑर्डर को नहीं बिगाड़िए, ये आपके लिए सही नहीं रहेगा। हाँ, ये चीज आप में एक ही सही है कि आपका लीडरलेस है, जिस वजह से आपसे कोई बात करने नहीं आ पाएगा। जब भी कोई आंदोलन लीडरलेस रहता है तो कोई उनसे बात ही नहीं कर पाता है, कोई लीडर ही नहीं है, तो एक ही रास्ता बनता है कि उनकी बात को मान लिया जाए। तो रेलवे ने भी कमेटी बताई है। आप सब लोग से हाथ जोड़कर विनती है कि कहीं पे भी आप इस तरह का उपद्रव नहीं कीजिए। आरा के लड़के ट्रेन में जो इंजन में जो आग लगा लगा दिया गया वहां से उन लोग, ये निंदनीय है, ऐसे काम को न करें। जहानाबाद के भी लड़के जो ट्रेन पे जाके राष्ट्रीय गान गा रहे हैं, आप सब लोग के हम भावनाओं का सम्मान करते हैं, लेकिन आज के दिन आप लोग को ऐसा नहीं करना चाहिए। प्रशासन का भी आप लोग सहयोग करिए, वो भी आपका सहयोग करेंगे। आई होप आप इसे समझे होंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।